दोस्तों नमस्कार। आज हम बात करेंगे CTET, UPTET, super TET के लिए EVS यानी environment, पर्यावरण और भी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी होगी ये सीरीज। तो चलो चलते हैं सीधे प्रश्नों की ओर। पहला प्रश्न है, पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग किसने किया? इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग किसने किया? तो सबसे पहले इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग किया था, पारिस्थितिकी तंत्र का प्रयोग किया था एजी टांसले ने। एजी टांसले ने ये कब किया था? 1935 ईस्वी में, 1935 में किया था। दूसरा भी है एक क्वेश्चन, यानी कि इसे और भी कहते हैं पारिस्थितिकी। बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं पारिस्थितिकी तंत्र और पारिस्थितिकी में। पारिस्थितिकी तंत्र होता है इकोसिस्टम, जैसा कि अभी बता चुके हैं, और पारिस्थितिकी होता है इकोलॉजी। तो इकोलॉजी का, इकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया था अर्नेस्ट हेकल ने, ये किया था 1869 में। और ये पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी तंत्र का प्रयोग किया था, शब्द का प्रयोग एजी टांसले ने 1935 में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय पारिस्थितिकी के जनक कौन हैं? तो भारतीय पारिस्थितिकी के जनक हैं प्रोफेसर रामदेव मिश्रा। अगला क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का सर्वोत्तम स्रोत क्या है? तो पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का सर्वोत्तम स्रोत है सौर ऊर्जा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से अपघटक कौन है? तो निम्न में से अपघटक कौन है? तो इसमें अपघटक कौन है? शैवाल, मनुष्य, जीवाणु, हरे पौधे। तो अपघटक कौन है? जीवाणु। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति द्वारा निर्मित पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? यानी जो प्रकृति के द्वारा पारिस्थितिकी तंत्र बना है वो कौन सा है? बगीचा, धान का खेत, वन, एक्वेरियम। तो जो प्रकृति द्वारा बना है वो है वन। अगला क्वेश्चन है, सबसे स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? तो सबसे स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र घास का मैदान, धान के खेत, पार्क, महासागर। तो सबसे स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र है महासागर। अगला क्वेश्चन है, ओरिजिन ऑफ स्पीसीज के लेखक कौन हैं? तो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज के लेखक हैं चार्ल्स डार्विन।
अगला क्वेश्चन है, जलीय चक्र को कौन नियंत्रित करता है? तो जलीय चक्र को शैवाल, मनुष्य, तालाब, वन, तो इनमें कौन करता है? वन करता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, खाद्य श्रृंखला का क्रम क्या है? देखिए खाद्य श्रृंखला का क्रम क्या है, तो सबसे पहले क्या आता है? प्रोड्यूसर आता है, उत्पादक। पहले उत्पादक आता है, फिर आता है उपभोक्ता, कंज्यूमर, कंज्यूमर आता है, कंज्यूमर के बाद आता है आपका डिकम्पोजर यानी अपघटक। तो कौन सा है इसमें मिलान करिए, उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक। तो ये तीसरा क्वेश्चन हमारा सही है। ऑप्शन कौन सा है? तीसरा, उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। अगला क्वेश्चन है, घास स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र में खाद्य श्रृंखला का सही क्रम क्या है? तो घास पारिस्थितिकी तंत्र में खाद्य श्रृंखला का सही क्रम, देखिए सबसे पहले क्या आएगा, जैसा कि अभी बताए थे, प्रोड्यूसर यानी उत्पादक। उत्पादक के बाद क्या आता है? कंज्यूमर यानी उपभोक्ता। तो इसमें उत्पादक कौन है? उत्पादक क्या होता है? उत्पादक जो शुरुआत में तो यानी घास, घास उत्पादक हो गया। कंज्यूमर क्या है? और तो ये सब कंज्यूमर ही हैं। कंज्यूमर क्या है? घास, पहले कंज्यूमर आता है, इसके बाद सॉरी पहले प्रोड्यूसर आता है, इसके बाद फर्स्ट कंज्यूमर यानी प्राथमिक उपभोक्ता। तो प्राथमिक उपभोक्ता कौन होता है? जो प्रोड्यूसर पर डिपेंड होता है, वो होता है प्राथमिक उपभोक्ता। तो प्राथमिक उपभोक्ता है। टिड्डा क्या खाता है? घास खाता है, तो टिड्डा हो गया। टिड्डा के बाद टिड्डे को कौन खाता है? टिड्डे को खाता है मेढक। तो ये कौन कौन सा हो गया? ये सेकंड प्रोड्यूसर हो गया। इसके बाद आता है सर्प। मेढक को कौन खाता है? सर्प। और सर्प को कौन खाता है? बाज। तो हमारा ऑप्शन कौन सा हो गया इसमें? बा, बी सही है। घास, टिड्डा, मेढक, सर्प और बाज। अगला क्वेश्चन है हमारा, पारिस्थितिकी तंत्र का आतंकवादी वृक्ष कौन सा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पारिस्थितिकी तंत्र का आतंकवादी वृक्ष कौन सा है? ऑप्शन दिए नीम, आम, यूकेलिप्टस, बबूल। तो ये हमारा ऑप्शन है इसका सा यूकेलिप्टस। ये है हमारा, इसे क्या कहते हैं? पारिस्थितिकी तंत्र का आतंकवादी वृक्ष कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसानों का मित्र किसे कहा जाता है? तो किसानों का मित्र किस, किसे कहा जाता है? ऑप्शन है मोर, मेढक, केचुआ, बाज। तो किसानों का मित्र तो सभी जानते हैं, किसानों का मित्र कहते हैं केचुआ को।
अगला क्वेश्चन है, सबसे छोटा पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? सबसे छोटा पारिस्थितिकी तंत्र, द ऑप्शन है धान का खेत, तालाब, एक्वेरियम, झील। तो सबसे छोटा क्या है? एक्वेरियम। अगला क्वेश्चन है, जीवीय एवं अजीवीय घटकों में संबंध स्थापित करता है। तो ये कौन करता है संबंध स्थापित? ऑप्शन है उपभोक्ता, अपघटक, उत्पादक और तीनों। यानी जीवी और अजीवीय घटकों में संबंध करता है, बायोटिक एंड एबायोटिक, तो इसमें होता है अपघटक, डिकम्पोजर। हमारा अगला क्वेश्चन है, एकमात्र महाद्वीप जहां घास पारितंत्र नहीं पाया जाता है। एकमात्र महाद्वीप जहां घास पारितंत्र नहीं पाया जाता है, कौन से महाद्वीप में नहीं पाया जाता है? तो ये ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, अंटार्कटिका, यूरोप। तो ये किसमें नहीं पाया जाता है? अंटार्कटिका में नहीं पाया जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम जैव विविधता शब्द का प्रयोग किसने किया? Edward Wilson, W G Rosen, Norman Myers, Haeckel. तो सबसे पहले किया था डब्ल्यू जी रोजेन ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, स्वस्थानीय संरक्षण का उदाहरण कौन सा है? स्वस्थानीय यानी जो जीव जंतु होते हैं उनके उन्हीं स्थान पर संरक्षित करना होता है स्वस्थानीय संरक्षण। तो स्वस्थानीय संरक्षण इसमें कौन सा है? वन्य जीव अभ्यारण्य। अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्व में सर्वाधिक जैव विविधता किस देश में पाई जाती है? ऑप्शन है अफ्रीका, रूस, ब्राजील, चीन। तो सही ऑप्शन है हमारा ब्राजील। विश्व में सर्वाधिक जैव विविधता ब्राजील में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, सॉरी, भारत में सर्वाधिक जैव विविधता वाला क्षेत्र कौन सा है? फूल, ऑप्शन है फूलों की घाटी, शांत घाटी, दून घाटी, लद्दाख। तो हमारा जैव विविधता वाला क्षेत्र है शांत घाटी, सॉरी शांत घाटी कहाँ है? ये है केरल में शांत घाटी। अगला क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है 22 मई को। तो बस ये था आज हमारा लास्ट क्वेश्चन। बस आज यहीं पर ये सीरीज समाप्त होती है, आगे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।